बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा ने कटनी में मैडिकल कॉलेज खोलने को लेकर चिकिस्ता शुक्षा मंतरी विश्वा सारंग को एक पत्र लिखा है इन सब के बीच आज भारती जंता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष और स्थानी सांसद विश्नुदत्य शर्मा ने मुख्य मंतरी शिवरास सिंग चौहान और केंद्र सरकार को पत्र लिखने के साथ ही चिकित्सा शिक्षा मंतरी विश्वास सारंग से पंडित दीन दयाल प प्रदेश भाजपा ध्यक्ष विश्नुदत्य शर्मा भी उतराए हैं उन्होंने सियम शिवरास सिंग चौहान और केंद्र सरकार को पत्र लिख कर जल्द ही मेडिकल कॉलेज की स्वीक्रती देने की मांग की है बीजेपी प्रदेश ध्यक्ष विडी शर्मा के मताबिक खजराहो संसदीक शेत्र में कटनी के आसपास कई जिले ऐसे हैं जहां पर चिकित्सा का अभाव है ऐसे में वीडी शर्मा ने मेडिकल कॉलेज की मांग को लेकर जिकित्सा शुक्षा मंत्री विश्वा सारंग को पत्र सौपा है विश्वा सारंग का कहना है कि एक बड़े संसदीक शेत्र की में विश्वा सारंग का कहना है के सांसद होने के बावजूद भी अपनी जनता के लिए सांसद की गंभीरता वाकई काबिले तारीफ है मेडिकल कॉलेज को लेकर एक हफ़ते के भीतर ही सरकार अपना प्रस्ताव तयार करेगी कि बहुत बढ़ाई देता हूँ कि संगिठन के इतने वले पत पर बैठे हुए गत्ती बहुत बार अपने छेत्र में उतना ध्यान नहीं देते परंतु खज्राओं के सांसत के रूप में मानने हमारे प्रदेश अद्याग जी का जिस पकार से दिकास को लिखकर एजेंडा है तो निश्चित रूप से बहुत काबिले तारीफ है मैं खज्राओं की जंता को बहुत बढ़ाई देता हूँ कि ऐसा सांसत चुना बता दें की बीजेपी प्रदेश अद्यक्ष वीडी शर्मा खज्राओं से सांसत है ऐसे में एक सत्ता धारी दल के प्रमुक होने के नाते कटनी वासियों को उम्मीद है कि उनके इस बहु प्रतिक्षित मांग को जल्द ही पूरा किया जा सकेगा लिहाजा अब देखना ये होगा कि सरकार की तरफ से इस मामले में आगे क्या फैसला होता है बोपाल से MP News के लिए राकेश शर्मा की रिपोर्ट